Good morning friends, welcome to Aaradhya R A S academy. Friends, Panchayati Raj एवं संवैधानिक निकाय का जो पहला पार्ट है वो अपलोड किया जा चुका है, जिसमें एक से लेकर पचपन तक प्रश्न हैं। दूसरा पार्ट ये है जिसमें छप्पन से लेकर एक सौ सात प्रश्न हैं। ये सभी प्रश्न हैं जो विभिन्न परीक्षाओं में R P S C द्वारा पूछे गए हैं। तो फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। पहला प्रश्न है अपना, Panchayati Raj विषय है। तो Panchayati Raj है वो किसका विषय है? PATWAR उन्नीस सौ अट्ठानवे के अंदर ये प्रश्न पूछा गया था। Panchayati Raj किसका विषय है? तो राज्य सूची का विषय है। किसका? राज्य सूची का। सत्तावनवां प्रश्न है, पंचायत समिति के सदस्य क्या, आगे डैश लगा हुआ है तो अपन को बताना है, तो ये क्या हो जाएगा इसका उत्तर? प्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं। प्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं पंचायती समिति के, जो पंचायत समिति के सदस्य। अट्ठावन प्रश्न है, राज्य सरकार द्वारा नगरीय निकायों में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत आरक्षण की घोषणा की गई है? तो कितने परसेंट की? तो शुरुआत में तो की गई थी पचास परसेंट की, लेकिन वर्तमान में उच्च न्यायालय ने इसे तैंतीस प्रतिशत कर दिया गया है। ग्राम सेवक दो हज़ार आठ के अंदर ये प्रश्न आया था। अगला प्रश्न है, पंचायतों की अवधि होती है, तो पंचायतों की अवधि कितनी वर्ष की होती है? तो पाँच वर्ष की होती है पंचायतों की अवधि। नेक्स्ट प्रश्न है, समिति जिसकी सिफारिश पर देश में Panchayati Raj लागू किया उसके नेतृत्वकर्ता कौन थे? तो Panchayati Raj लागू किया देश में तो उसके नेतृत्वकर्ता कौन थे? तो बलवंत राय मेहता। उत्तर हो जाएगा बलवंत राय मेहता। इकसठ प्रश्न है, वर्तमान में राज्य का विधानमंडल कितने सदन का होता है? तो कितने सदन का है राजस्थान के अंदर विधानमंडल? तो एक सदन ही है, यानी कि यहाँ पर विधानसभा है लेकिन विधान परिषद नहीं है। तो इसका उत्तर हो जाएगा एक सदनीय। अगला प्रश्न है, मनरेगा कार्यक्रम का क्रियान्वयन किसके द्वारा किया जाता है? तो किसके द्वारा किया जाता है? पंचायत द्वारा। पंचायत द्वारा जो मनरेगा कार्यक्रम का क्रियान्वयन किया जाता है। तिरसठ प्रश्न है, Rajasthan me Panchayati Raj की स्थापना हुई। देखो ये ये प्रश्न है तीन परीक्षा के अंदर पूछा गया, कनिष्ठ लेखाकार, स्टेनोग्राफर और सेकंड ग्रेड के अंदर। तो इसकी इस उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ उनसठ में ईस्वी में Panchayati Raj की राजस्थान में स्थापना हुई थी। नेक्स्ट प्रश्न है, राजस्थान के लिए दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ राजस्थान के लिए दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को एक महत्वपूर्ण तिथि है, क्योंकि इस दिन इस दिन क्या हुआ था दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ के अंदर? तो नागौर जिले के पंचायती राज व्यवस्थाओं को विधिवत प्रारंभ किया गया था। यानी कि नागौर जिले में जो बगदरी गांव है वहां पर पंचायती राज व्यवस्था को लागू किया गया था इस दिन। अगला प्रश्न है, पंचायत समिति तथा जिला परिषद का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो कितने वर्ष का होता है? पाँच वर्ष का।
पाँच वर्ष का कार्यकाल होता है पंचायत समिति और जिला परिषद का कार्यकाल का। नेक्स्ट है, ग्राम स्तर पर लगान वसूलने का कार्य कौन करता है? तो ग्राम स्तर पर जो लगान वसूलने का कार्य है पटवारी करता है। कौन करता है? पटवारी। अगला प्रश्न है, जिला स्तर पर पंचायत समिति की सर्वोच्च संस्था होती है, तो कौन सी होती है सर्वोच्च संस्था? जिला परिषद। जिला परिषद है वो पंचायत समिति की सर्वोच्च संस्था है। अड़सठ नंबर प्रश्न है, भारत के संविधान का कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम राजस्थान के मंत्रिपरिषद के आकार को परिसीमित करता है? तो देखो कौन सा संविधान संशोधन है जिसमें मंत्रिपरिषद का आकार परिसीमित करता है? तो इक्यानवां संविधान संशोधन दो हज़ार तीन के अंदर, इक्यानवां संविधान संशोधन दो हज़ार तीन के अधिनियम के अंतर्गत जो मंत्रिपरिषद की जो संख्या है वो पंद्रह प्रतिशत रखी गई है, यानी कि दो सौ है लोकसभा में सीट, तो उसमें से मंत्री कैबिनेट मंत्री होंगे वो पंद्रह प्रतिशत यानी कि तीस सदस्य अधिकतम हो सकते हैं। उनसठ प्रश्न है, राजस्थान के राज्यपाल में निम्न में से कौन सी शक्ति निहित नहीं है? देखो कौन सी शक्ति निहित नहीं है, तो आपके पास विकल्प दो है, चार है। देखो विधानसभा को आहूत करने की, विधानसभा को स्थगित करने की, विधानसभा को विघटन करने की और विधानसभा के सत्रावसान की। तो राज्यपाल को जो शक्ति नहीं है वो कौन सी नहीं है? विधानसभा को स्थगित करने की शक्ति नहीं है राज्यपाल के पास में। बाकी विघटन कर सकता है, आहूत कर सकता है और सत्रावसान कर सकता है। सत्तरवां क्वेश्चन है, सत्तर नंबर, राजस्थान के प्रथम मुख्य सचिव कौन थे? तो प्रथम मुख्य सचिव कौन थे? के राधाकृष्णन। कौन थे? के राधाकृष्णन। सेकंड ग्रेड के अंदर दो हज़ार सत्रह के अंदर ये प्रश्न पूछा गया था। नेक्स्ट है, राजस्थान में राज्य सचिवालय में स्थित विभाग कहलाते हैं, तो कौन से विभाग कहलाते हैं? प्रशासनिक विभाग कहलाते हैं, जो सचिवालय के अंदर विभाग है। बहत्तरवां क्वेश्चन है, देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, राजस्थान लोक सेवा आयोग यानी कि R P S C, Rajasthan लोक सेवा आयोग के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सेकंड ग्रेड दो हज़ार सत्रह के अंदर ये प्रश्न पूछा गया था। तो देखो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो मैं आपको बता देता हूँ। तो इसका देखो, आयोग के सदस्य बनने के लिए कोई योग्यता निर्धारित नहीं है, सिवाय इसके कि आधे सदस्य केंद्र या राज्य सरकार के अधीन दस वर्ष तक पदासीन रहे हो। तो ये हो जाएगा इसका सही उत्तर, यानी कि तीन नंबर है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नवीन प्रोटोकॉल के अंतर्गत नवीन प्रोटोकॉल के अंतर्गत अब राजस्थान के राज्यपाल को निम्नलिखित अभिवादन से संबोधित किया जाता है। तो देखो नए प्रोटोकॉल के अंतर्गत राज्य सब जो राज्यपाल है उसको अभिवादन के लिए कौन सा शब्द यूज में लिया जाएगा वो बताना है। तो इस देखो इसका उत्तर हो जाएगा ऑनरेबल तो कहा जाता है इंग्लिश में, और माननीय राज्यपाल और राज्यपाल महोदय ये कहा जाता है हिंदी के अंदर। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ये, यानी कि एक ऑनरेबल तो अंग्रेजी में, माननीय राज्यपाल और राज्यपाल महोदय ये ऐसे हिंदी में कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, मुख्य सचिव के पद पर नियुक्त होने वाले अधिकारी का चयन किया जाता है। तो मुख्य सचिव है उसका चयन किसके द्वारा किया जाता है? तो मुख्यमंत्री द्वारा इसका चयन किया जाता है। नेक्स्ट है, राजस्थान की वर्तमान विधानसभा में एक जनवरी दो हज़ार सत्रह को कितनी महिलाएं विधायक थी? तो देखो कितनी महिलाएं विधायक थी एक जनवरी दो हज़ार सत्रह को पूछ रहा है, तो कौन सी हो जाएगी? सत्ताईस। और अगर वर्तमान की बात करें तो शोभा रानी कुमावत जो धौलपुर से जीती है तो उसके मिलने पर कितनी सीट हो जाती है महिलाओं की? अट्ठाईस। कितनी? अट्ठाईस। अगर एक जनवरी दो हज़ार सत्रह तक पूछे तो सत्ताईस और उसके यानी कि वर्तमान तक पूछे तो कितनी? अट्ठाईस। नेक्स्ट है, राजस्थान सरकार द्वारा नवंबर दो हज़ार सोलह में ग्लोबल राजस्थान एग्रो मीट का आयोजन किया गया। तो ग्लोबल राजस्थान एग्रो मीट का आयोजन दो हज़ार सोलह में कहाँ किया गया था? तो जयपुर में। कहाँ पे? जयपुर में। अगला प्रश्न है, शंकर देवराय समिति का गठन धौलपुर व भरतपुर राज्यों की जनता की इस बात पर राय लेने जानने के लिए किया गया था। देखो शंकर राव देव समिति है, उसने उस समिति का गठन है तो धौलपुर एवं भरतपुर राज्य की जनता को इस बात के लिए राय जानने के लिए किया गया था कि वे राजस्थान या उत्तर प्रदेश में किसमें मिलना चाहती है। इस समिति के अध्यक्ष सहित कितने सदस्य थे? तो देखो भरतपुर और धौलपुर की जनता है वो पहले यू पी के अंदर मिलना चाहती थी, तो जनता के लिए जनमत संग्रह करवाया गया था। तो इस समिति के अंदर सदस्य कितने थे? तो चार सदस्य थे। अठहत्तरवां प्रश्न है, राज्य मानवाधिकार आयोग अस्तित्व में कब आया? तो कब आया? अठारह जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को राजस्थान मानव अधिकार आयोग अस्तित्व में आया। अगला प्रश्न है, राजस्थान मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल एक समिति के अनुशंसा पर करते हैं जिसका अध्यक्ष होता है। तो देखो राज्य मानवाधिकार आयोग है तो इसका अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति है वो मुख्यमंत्री की अनुशंसा पर राज्यपाल नियुक्त करता है।
अगला प्रश्न है अस्सी नंबर, राज्य के मुख्य सचिव को अवशिष्ट वसीयतदार कहा जाता है, जिसका अर्थ है। देखो जो मुख्य सचिव है उसको अवशिष्ट वसीयतदार कहा जाता है, तो इसका अर्थ है वह ऐसा सभी कार्य करता है जो विशिष्ट रूप से किसी सचिव को आवंटित नहीं किए जाते। ये हो गया इसका सही उत्तर। नेक्स्ट प्रश्न है इक्यासी नंबर, राजस्थान में राज्य प्रशासन के विधिवत विदित प्रमुख है। तो राज्य प्रशासन के विदित प्रमुख कौन है? राज्य के राज्यपाल। राज्य के राज्यपाल ये राज्य प्रशासन के विदित प्रमुख हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, राज्य का मुख्य सचिव कार्य करता है। तो देखो राज्य का मुख्य सचिव क्या कार्य करता है? तो कैबिनेट के सचिव के रूप में बिल्कुल सही है, मुख्यमंत्री के सलाहकार के रूप में बिल्कुल सही है, सचिवों के मुखिया के रूप में तो ये भी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है सिविल सेवा के प्रधान के रूप में, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो दोस्तों राज्य के प्रधान के रूप में, तो दोस्तों ये हो जाएगा गलत, तो इसका उत्तर हो जाएगा एक दो तीन चार। नेक्स्ट है विदित प्रधान है वो, ये वाला प्रधान नहीं है। तिरासी नंबर प्रश्न है, भारतीय में संसद में सम्मिलित है। देखो भारतीय में संसद में सम्मिलित है, नीचे दिए गए कूट के आधार पर सही उत्तर चुनिए। तो देखो संसद के अंदर क्या क्या सम्मिलित है, तो राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति। राज्यसभा, लोकसभा और राज्य राष्ट्रपति, इन तीनों से मिलकर ही संसद का निर्माण होता है। तो इसका उत्तर हो जाएगा एक और दो, दोनों सही है। नेक्स्ट है चौरासी नंबर प्रश्न है, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड दी गई है, एक तरफ मुख्यमंत्री का नाम और दूसरी तरफ उनका कार्यकाल। देखो चार मुख्यमंत्री हैं और सामने कार्यकाल दिए गए हैं। तो देखो जगन्नाथ पाड़िया है वो उन्नीस सौ अस्सी से उन्नीस सौ इक्यासी तक मुख्यमंत्री रहे थे। बरकतुल्ला खान है वो उन्नीस सौ इकहत्तर से उन्नीस सौ तिहत्तर तक। भैरव सिंह शेखावत है उन्नीस सौ सतहत्तर से उन्नीस सौ अस्सी तक और मोहनलाल सुखाड़िया है वो उन्नीस सौ चौपन से उन्नीस सौ इकहत्तर तक। तो ये है बिल्कुल सही सुमेलित किया गया है इसके अंदर, बिल्कुल सामने के सामने है, इनका कार्यकाल ये होगा। नेक्स्ट है श्रीमती वसुंधरा राजे। श्रीमती वसुंधरा राजे राजस्थान की प्रथम बार मुख्यमंत्री कब से कब तक रही? तो कब से कब तक रही थी मुख्यमंत्री? दो हज़ार तीन से दो हज़ार आठ के मध्य। छियासी नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, सही उत्तर का चयन कीजिए। PATWAR मेंस दो हज़ार सोलह के अंदर प्रश्न आया था। राजस्थान में कुल पच्चीस सीटें हैं लोकसभा की। राजस्थान में विधान परिषद के कुल सदस्यों की संख्या दो सौ है। दोस्तों विधान परिषद नहीं है, विधानसभा होगा यहाँ पे, तो ये उत्तर गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है, लोकसभा में राजस्थान से अनुसूचित जाति की चार सीटें और अनुसूचित जनजाति की सीट तीन आरक्षित है। तो इसका उत्तर हो जाएगा एक और तीन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, लोकसभा के बारे में निम्नलिखित निम्न में से एक कथन असत्य है, पता कीजिए। लोकसभा के बारे में बताना है। लोकसभा सदस्य की वर्तमान संख्या पाँच सौ पैंतालीस है। राज्यों से चुने गए सदस्य पाँच सौ तीस, केंद्र शासित प्रदेश से चुने गए सदस्य तेरह हैं, एंग्लो इंडियन से सदस्य चुने गए दो है। तो देखो जो लोकसभा के अंदर जो एंग्लो इंडियन है वो दो सदस्य नहीं चुने जाते, तो इसका उत्तर हो जाएगा फोर्थ, ये चौथा गलत है। अट्ठासीवां क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के इतिहास में सबसे विवादास्पद संविधान संशोधन था, तो कौन सा था? बयालीसवां संविधान संशोधन। उन्यासी प्रश्न है, किस संविधान संशोधन ने भारत में प्राथमिक शिक्षा का मौलिक अधिकार बनाया है? तो कौन सा संविधान संशोधन है वो? छियासीवां संविधान संशोधन। नेक्स्ट प्रश्न देखो, नीचे दिए गए दो व्यक्तियों पर विचार करना है, कथन और कारण दिए गए हैं। तो देखो, राज्य का राज्यपाल अपने पद पर राष्ट्रपति की इच्छा पर्यंत रहता है। राज्यपाल की नियुक्ति प्रधानमंत्री द्वारा होती है। तो देखो इसका उत्तर है वो ए सही होगा किंतु आर गलत होगा, क्योंकि राज्यपाल की नियुक्ति है वो प्रधानमंत्री के अनुसार नहीं होती, राष्ट्रपति के अनुसार होती है। तो इसका उत्तर हो जाएगा ए सही है किंतु आर गलत है। इक्यानवा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? ग्राम सेवक दो हज़ार सोलह के अंदर प्रश्न आया था। तो देखो इसके अंदर बाकी अनुच्छेद एक सौ चौवन के अंदर कार्यपालिका शक्ति है, एक सौ पचपन के अंदर राज्यपाल की नियुक्ति है और एक सौ छप्पन के अंदर राज्यपाल की नियुक्ति हेतु योग्यताएं, एक सौ तिरसठ के अंदर राज्य मंत्री परिषद। तो दोस्तों इसका उत्तर है वो एक सौ छप्पन के अंदर राज्यपाल की नियुक्ति हेतु योग्यता नहीं है, ये हो जाएगा इसका गलत। बानवे नंबर प्रश्न है, राज्य के उच्च न्यायालय के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो इसका उत्तर हो जाएगा, देखो संविधान के अनुच्छेद दो सौ तेरह में प्रावधान है कि प्रत्येक राज्य में एक उच्च न्यायालय होगा। सेकंड है, राज्य उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा होती है। अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के अंतर्गत उच्च न्यायालय को कुछ लेख यानी कि रिट्स जारी करने का अधिकार है। तो भारतीय संविधान के प्रावधान के तदनुसार दो या दो से अधिक राज्यों में एक ही उच्च न्यायालय का गठन किया जा सकता है। तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा सेकंड, थर्ड और फोर्थ, यानी कि पहला है वो बिल्कुल गलत है। नेक्स्ट है तिरानवे नंबर प्रश्न है, राज्य मंत्री परिषद जवाबदेही होती है, तो किसके प्रति जवाबदेही होती है? राज्य विधानसभा के प्रति।
चौरानवा प्रश्न है, अधोलिखित राज्य सचिव में स्थित पदों के नीचे दिए गए कूट की सहायता से पद सोपानीय क्रम यानी कि उच्च स्तर से निम्न स्तर पर नियोजित करते हुए सही उत्तर का चयन करना है। तो देखो पहले नंबर पे आएगा वो आएगा सचिव, सचिव आएगा एक नंबर पे, उसके बाद में आएगा विशिष्ट सचिव, उसके बाद में आएगा उप सचिव और उसके बाद में आएगा सहायक सचिव, यानी कि एक तीन दो चार इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है पिचानवे नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राजस्थान का मुख्यमंत्री कभी रहे ही नहीं? कौन है वो राजस्थान के मुख्यमंत्री कभी रहे ही नहीं? तो इसका उत्तर हो जाएगा गोकुल लाल लसावा, वो राजस्थान के मुख्यमंत्री नहीं रहे। नेक्स्ट है, राज्यपाल की अनुपस्थिति में उसके दायित्व का निर्वहन कौन करता है? तो कौन करता है? उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। वो राज्यपाल की अनुपस्थिति में जब राज्यपाल नहीं होता तो उनके जो दायित्व का निर्वहन उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश करता है। नेक्स्ट है, राजस्थान राज्य में तीस जून दो हज़ार सोलह तक कितनी बार राष्ट्रपति शासन लागू किया गया है? तो कितनी बार राष्ट्रपति शासन लागू किया गया है? तो देखो एक तो किया गया था उन्नीस सौ सड़सठ में, और एक किया गया था उन्नीस सौ सतहत्तर के अंदर, और एक किया गया था उन्नीस सौ अस्सी, और एक किया गया था उन्नीस सौ बानवे। चार बार लागू किया गया था। इसका मैंने एक पर्सनल वीडियो बना रखा है, उसके अंदर राज्यपाल कौन था उस समय, मुख्यमंत्री कौन था और प्रधानमंत्री उस समय कौन था, तो इसका वीडियो मैंने एक बना रखा है, तो वहाँ पे आगे जाके आप देख सकते हैं, ट्रिक के साथ में डाल रखा है वो। अट्ठानवे प्रश्न है, सही विकल्प चुने। दो या दो से अधिक राज्यों के लिए संयुक्त लोक सेवा आयोग अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? तो भारत के राष्ट्रपति नियुक्ति करता है। निन्यानवे प्रश्न है, सन उन्नीस सौ बानवे के परिसीमन आयोग ने राजस्थान विधानसभा के सदस्य संख्या कितनी निर्धारित की गई थी? तो शुरुआत में उन्नीस सौ बावन के अंदर तो एक सौ साठ थी, फिर उन्नीस सौ छप्पन के अंदर कितनी हो गई एक सौ नब्बे, और फिर उन्नीस सौ सतहत्तर उन्नीस सौ सतहत्तर के अंदर कितनी कर दी गई दो सौ, उन्नीस सौ सतहत्तर के अंदर दो सौ कर दी गई थी। सोलहवां प्रश्न है, जिला आयोजन समिति में निर्वाचित व पदेन सदस्य होते हैं, तो कितने होते हैं? बीस तो निर्वाचित और तीन पदेन सदस्य होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, यह प्रश्न है अभी वर्तमान में आर एस में भी आया, दो हज़ार सोलह वाली आर एस के अंदर भी आया था और उद्योग प्रसार अधिकारी के अंदर भी ये प्रश्न आया था अभी दो हज़ार अठारह में। जिला दंडनायक के रूप में जिला कलेक्टर की शक्ति प्राप्त है, तो कौन सी शक्ति प्राप्त है वो बताना है। तो कानून व्यवस्था बनाने की बिल्कुल सही है, पुलिस पर नियंत्रण रखने की बिल्कुल सही है, विदेशियों को परिपत्र की जांच करना बिल्कुल सही है। तो ये है दंडनायक के रूप में तो है ना, तो ये तीनों शक्तियां इसको प्राप्त है। लेकिन भू राजस्व करना है, ये दंडनायक के रूप में इसको शक्ति प्राप्त नहीं है।
नेक्स्ट है, राज्य सूचना आयोग का गठन कब हुआ? तो राज्य सूचना आयोग का गठन है वो कब हुआ? तो इसका उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा अट्ठारह अप्रैल दो हज़ार छह को। कब हो जाएगा? अट्ठारह अप्रैल दो हज़ार छह को। और इसके जो मुख्य सूचना आयुक्त थे वो कौन थे? एम डी किरोनी। कौन थे? एम डी किरोनी, ये इसके जो मुख्य अध्यक्ष थे। एक सौ तीन नंबर प्रश्न है, राज्य स्तर पर लोक आयुक्त की नियुक्ति सर्वप्रथम अनु अनुशंसा किसने की थी? तो किसने की थी? भारत के प्रशासनिक सुधार उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में यह सर्वप्रथम अनुशंसा की थी। नेक्स्ट है, राजस्थान का राज्य निर्वाचन आयोग है, तो एक यह क्या है? एक संवैधानिक निकाय है। आर एस दो हज़ार सोलह के अंदर प्रश्न पूछा गया था। राजस्थान का राज्य निर्वाचन आयोग कौन सा है? एक संवैधानिक संस्था है। एक सौ पाँच नंबर प्रश्न है, राज्य विधानसभा के बारे में अधोलिखित पर विचार कीजिए। तो देखो, इसका कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, इसका अध्यक्षता मुख्यमंत्री करता है। देखो ये अप्रत्यक्ष रूप से नहीं है, यहाँ पे प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचन होता है और राज्य को इसके विघटन का अधिकार है। तो इसका उत्तर हो जाएगा एक, दो और चार। नेक्स्ट प्रश्न है, राजस्थान से राज्यसभा में निर्वाचित दस सदस्यों में से कितने भारतीय जनता पार्टी से हैं? तो कितने भारतीय जनता पार्टी से हैं? तो देखो विकल्प है छः, सात, आठ, नौ। तो अक्टूबर दो हज़ार सोलह की स्थिति के तक तो कितने थे? आठ। अक्टूबर दो हज़ार सोलह में प्रश्न पूछा गया था तब तो आठ थे, लेकिन वर्तमान में जो टोटल के टोटल हैं वो कितने हैं? दस के दस है, वो बीजेपी के सदस्य हैं, भारतीय जनता पार्टी के सदस्य राज्यसभा के अंदर निर्वाचित हैं। सातवां प्रश्न है, राजस्थान सचिवालय पुनर्गठन समिति उन्नीस सौ उनहत्तर के अध्यक्ष थे, तो कौन थे? मोहन मुखर्जी। देखो सेकंड ग्रेड के अंदर ये प्रश्न पूछा गया था दो हज़ार सत्रह के अंदर। तो ये हो गए अपने पंचायती राज एवं संवैधानिक निकाय के प्रश्न हो गए। टोटल एक सौ सात प्रश्न है, पचपन प्रश्न है वो पहले पार्ट के अंदर अपलोड कर दिए गए हैं, वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं। दूसरा पार्ट है वो पचपन से लेके एक सौ सात प्रश्न है इसके अंदर, तो वो अपलोड कर दिए गए हैं। नेक्स्ट है वीडियो है वो अगला टॉपिक होगा, वो बहुत अच्छा टॉपिक होगा, उसके क्वेश्चन अभी तीन चार घंटे बाद में मैं अपलोड कर दूंगा। पेपर नज़दीक है, अच्छे से पढ़ें, रट लें इनको। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें, क्योंकि ऐसे प्रश्न मैं और लेके आऊँगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।